आज मैं लाई हूँ दोस्तों आपके लिए बहुत ही सिंपल और क्रिस्पी रेसिपी, breakfastrecipe, जिसका नाम है लच्छा पराठा। और ये कोई ऐसा वैसा पराठा नहीं है, ये स्पेशली नमकीन का पराठा है। हाँ जी, सही सुना आपने, ये नमकीन का पराठा है, क्रिस्पी क्रंची, बहुत ही आसानी से बनने वाला। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले SG foodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। नमकीन का ये स्पेशल लच्छा पराठा बनाने के लिए आपको कोई भी तीन तरह के नमकीन लेने हैं। मैंने यहाँ पे दाल बीजी ली है, भुजिया ली है और एक मिक्स मिक्सचर लिया है। आप नवरत्न भी ले सकते हैं। जो भी नमकीन आपको पसंद हो वो इसमें ऐड कर सकते हैं। अब ये तीनों मिक्सचर जाते हैं मिक्सी में। मिक्सी में इसको बिल्कुल पाउडर्ड फॉर्म बनाना है, अच्छे से पीस लेना है। एक बारी में अगर नहीं पिसेगा तो आपको एक बारी मिक्सी रोक के स्पून से अच्छे से हिलाना है, फिर दोबारा पीसना है ताकि इसका पाउडर्ड फॉर्म बन जाए। ऐसे बिल्कुल जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ। मिक्सचर रेडी है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। थोड़ा सा मिक्सचर को टेस्ट करेंगे ताकि हम जो मसाले इसमें ऐड कर सकें वो हमें पता लग जाए। मैं यहाँ पे नमक और मिर्च ऐड कर रही हूँ क्योंकि मेरे जो मिक्सचर में नमक और मिर्च कम है। आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं, कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथ से। अब आप लच्छा पराठा जो है मैदे का भी बना सकते हैं और आटे का भी। मैं यहाँ पे आटे का यूज़ कर रही हूँ। मोटी लोई लेंगे क्योंकि लच्छा पराठा थोड़ा मोटा ही बनता है, तभी उसमें लेयर्स दिखती हैं। इसको अच्छे से हाथ में गोल कर लेंगे बिल्कुल इस तरीके से। इसके बाद सूखे आटे में लपेटेंगे और थोड़ा सा आटा ऊपर से भी छिड़केंगे। लोई को अच्छे से सूखे आटे में कोट कर लेंगे ताकि आटा चिपके नहीं बेलन पर। बार बार सूखा आटा लगाएंगे बेलते वक्त। बिल्कुल गोल आकार में रोटी को बेलिए। बड़ी सी रोटी हमें बनाकर बेलनी है। देखिए कुछ इस प्रकार मोटी सी रोटी बिल्कुल गोल रेडी है। अब एक से डेढ़ चम्मच घी इस पे लगाना है ताकि जो हमारा मिक्सचर है वो अच्छे से इस पे लग जाए और जो लच्छा इसका आएगा वो बहुत ही क्रिस्पी आए और एक एक लेयर अलग से दिखाई दे। अच्छे से हाथ से स्प्रेड कर लेंगे चारों तरफ। घी अच्छे से स्प्रेड करना है ताकि एक एक लेयर हमें लच्छे की दिखे। अब हमें मिक्सचर जो हमने तैयार किया था वो इसमें ऐड करेंगे, तकरीबन तीन से चार चम्मच, और इसको पूरी गोल रोटी पे फैला लेंगे हाथ से दबा दबा कर अच्छे से।
पूरे में लगाना है, कोई जगह छोड़नी नहीं है रोटी पे, हाथ से दबा दबा कर। जब मिक्सचर अच्छे से लग जाए तो इसे फ़ैन की तरह, जैसे मैं इस वीडियो में करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल उसी प्रकार फोल्ड करना है। ये ध्यान से देखिएगा कैसे ये प्लेट बनाई जाती है। एक एक प्लेट उठाएंगे और हल्का सा ऊपर जेंटली प्रेस करेंगे। फिर दोबारा से एक एक प्लेट बनानी है और जेंटली प्रेस करना है और ऐसे ही सारी लेयर्स कंप्लीट करनी है। पतली लेयर बनानी है और जो लास्ट हिस्सा होगा उसे ऊपर दबा देंगे ताकि नमकीन निकले ना, और साइड से इसको गोल करते जाएंगे शेल की तरह। धीरे धीरे करिएगा, नहीं तो सारा मसाला बाहर आ सकता है। ये देखने में जितना इंटरेस्टिंग लग रहा है, खाने में उतना ही मज़ेदार है। एक बार ये रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब इसको बंद करेंगे। अब लास्ट के हिस्से को बंद कर देंगे इस तरीके से। हल्का सा प्रेशर करेंगे ताकि लेयर दिखने लग जाए हल्के हाथ से दोनों साइड पे। और अब इसको कोट करेंगे सूखे आटे में। अब इसको हल्के हाथ से बेलना है हमें, धीरे धीरे, ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है, बहुत हल्के हाथ से बेलना है। पास में तवा गर्म होने के लिए रख दीजिए। ध्यान रखिएगा जो पराठा है हमारा वो ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए और ना ज़्यादा पतला होना चाहिए, इसलिए मीडियम साइज़ का बेलना है हमें। और बिल्कुल गोल साइज़ में धीरे धीरे हल्के हाथ से बेलना है। तवा गर्म हो चुका है, उस पर घी लगाएंगे और पराठा डाल देंगे। देखिए कितनी अच्छी लेयर आई हुई है। जब ये अच्छे से सिक जाएगा तो ये लेयर खुल जाएंगी और एक एक अलग अलग दिखेंगी। कुछ सेकंड्स बाद इसको पलट देंगे और आधे मिनट के लिए इसको सिकने देंगे। मीडियम आंच पे पराठा सेकेंगे तो ये अच्छे से सिकेगा अंदर से और नमकीन का अच्छा टेस्ट आएगा पराठे में। अब एक टीस्पून घी डालेंगे और चारों साइड पे अच्छे से फैला लेंगे, पलटेंगे और सेक लेंगे इसको प्रेशर से, क्योंकि जब पराठा अच्छे से सिकेगा वो क्रिस्पी हो जाएगा और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। बस कुछ ही देर में ये पराठा बिल्कुल तैयार होने वाला है। ये पराठा बहुत ही टेस्टी लगता है किसी भी सूखी सब्जी के साथ या अचार के साथ, दही के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप खाएं तो टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है। देखिए कितना बढ़िया सिक रहा है ये, कितने बढ़िया से जो लेयर है वो दिखाई देने लग गई हैं। घी अच्छे से लगाइएगा क्योंकि टेस्ट घी से बहुत ही अच्छा आता है पराठे में और क्रिस्पीनेस जो है वो बरकरार रहती है।
बिल्कुल तैयार है अब ये पराठा खाने के लिए। और ये गया प्लेट में और प्लेट से जाएगा सीधा मुंह में। पराठे के ऊपर आप बटर ज़रूर लगाइएगा और देखिए कितनी बढ़िया लेयर्स लग रही हैं, एक एक लेयर खुल के आ रही है। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं मिलूंगी अगली बार ऐसी ही और नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.